नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में कक्षा आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के दोनों टर्म की परीक्षा जून में होगी। राज्य में कक्षा आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं के दोनों टर्म की परीक्षा एक साथ होगी। परीक्षा जून के प्रथम सप्ताह में शुरू होने की संभावना है। इसको लेकर Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक की ओर से जल्द ही विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे। इन कक्षाओं की प्रथम चरण की परीक्षा जनवरी में प्रस्तावित थी, परंतु कोरोना के कारण परीक्षा जनवरी में नहीं हो सकी। अब ऐसे में दोनों टर्म की परीक्षा एक साथ ली जाएगी। दोनों टर्म की परीक्षा 40-40 अंकों की होगी, जबकि 20 अंकों का आंतरिक मूल्यांकन होगा। आंतरिक मूल्यांकन स्कूल व कॉलेज के स्तर से किए जाएंगे। प्रथम चरण की परीक्षा ओ एम आर सीट पर, वहीं दूसरे चरण की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर होगी। प्रथम चरण की परीक्षा में सभी प्रश्न बहुविकल्पी एवं एक अंक के होंगे। Jharkhand मौसम विभाग के अनुसार Ranchi समेत आसपास के जिलों में आंशिक बादल छाए रहेंगे और गर्जन के साथ देर रात से बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो अगले दो से तीन दिनों में मौसम शुष्क रहेगा और तापमान में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस बढ़ोतरी की संभावना है। इसके बाद न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। मौसम विभाग द्वारा शुक्रवार को सुबह में कोहरे की धुंध और बाद में आसमान साफ रहने का पूर्वानुमान किया गया। पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक तापमान 28 डिग्री सेल्सियस चाईबासा का, जबकि सबसे कम तापमान 7.2 डिग्री सेल्सियस गढ़वा का दर्ज किया गया। Jharkhand में बच्चों का जाति प्रमाण पत्र स्कूलों में ही बनेगा। राज्य के स्कूलों में बच्चों का जाति प्रमाण पत्र बनाया जाएगा। प्रज्ञा केंद्रों से स्कूलों को टैग कर जाति प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने सभी जिलों के उपायुक्तों को इससे संबंधित निर्देश दिया है। मंगलवार को सभी उपायुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हुए उन्होंने जाति प्रमाण पत्र बनाने में आने वाली कठिनाइयों के निराकरण का निर्देश दिया। विशेष अभियान चलाकर स्कूलों में ही जाति प्रमाण पत्र जारी करो कहा। मुख्य सचिव ने जाति प्रमाण पत्र निर्गत करने, राजस्व अर्जन की स्थिति, ग्रामीण विकास योजनाओं, कृषि योजनाओं, जन वितरण प्रणाली के तहत किए जा रहे कार्यों, कल्याण विभाग व सरकार आपके द्वार अभियान के तहत मिले आवेदनों के निष्पादन की समीक्षा की। भाजपा नेता कपिल मिश्रा को Ranchi एयरपोर्ट पर रोका गया। भाजपा के नेता कपिल मिश्रा को Ranchi एयरपोर्ट पर पुलिस ने रोका है। वो मृतक रुपेश पांडे के परिवार से मिलने हजारीबाग जा रहे थे। इस दौरान उन्होंने सरकार पर हमला बोलते हुए लिखा कि ट्वीट किया, मैं चार घंटे से पुलिस की हिरासत में हूं। Jharkhand सरकार मुझे एयरपोर्ट पर से बाहर निकालने व मीडिया से मिलने पर बैन लगा दिया। उन्होंने आगे लिखा, रुपेश पांडे जी के परिवार से बात हो गई है, उन्हें ढांढस दिया है। अंत में उन्होंने लिखा, न्याय तो करना ही होगा। जानकारी के मुताबिक वो अभी पुलिस कस्टडी में ही है।
Jharkhand में मौखिक आदेश पर किसी को भी अंगरक्षक नहीं दे सकेंगे एसपी। राज्य के 24 जिलों में अब कहीं भी एसपी किसी को मौखिक आदेश पर अंगरक्षक नहीं दे पाएंगे। इसके अलावा किसी दूसरे अधिकारी के निर्देश पर भी मौखिक रूप से किसी को अंगरक्षक नहीं दे सकेंगे। इससे संबंधित निर्देश पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी के लिए जारी कर दिया है, जिसमें उल्लेख है कि मौखिक आदेश पर किसी भी व्यक्ति को अंगरक्षक नहीं दिया जाएगा। जिन लोगों को अंगरक्षक दिया जाएगा उन्हें राज्य या जिला स्तरीय सुरक्षा समिति द्वारा विधिवत रूप से आदेश पारित कराना आवश्यक होगा। Jharkhand सशस्त्र पुलिस या आईआरबी आदि से किसी भी व्यक्ति को बिना पुलिस मुख्यालय या विशेष शाखा से निर्गत आदेश के बिना अंगरक्षक नहीं दिया जाएगा। तीसरा काउंसलिंग खत्म, लेकिन Jharkhand के 135 बीएड कॉलेजों में 25 प्रतिशत सीटें खाली। राज्य के 135 बीएड कॉलेजों में कुल 13,500 सीटें में अब भी लगभग 3300 सीटें यानी 25 प्रतिशत खाली हैं, जबकि Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद द्वारा सत्र इक्कीस तेईस के लिए सितंबर 21 से ही नामांकन लिया जा रहा है। नामांकन प्रक्रिया में देरी के चलते राज्य के बीएड कॉलेजों में सत्र सात माह विलंब भी हो गया है। लोहरदगा के बुलबुल जंगल में पुलिस नक्सली मुठभेड़ में पाँच लाख का इनामी नक्सली गांझू ढेर। लोहरदगा जिले के पेशरार थाना क्षेत्र स्थित बुलबुल जंगल में एक बार फिर बुधवार को पुलिस नक्सली मुठभेड़ हुई। इस मुठभेड़ में पाँच लाख का इनामी नक्सली बालक गांझू को पुलिस ने मार गिराया है। इस दौरान दोनों ओर से करीब सैकड़ों राउंड गोलियां चली। बुधवार को बुलबुल जंगल में गोलियों की तड़तड़ाहट सुनाई दी। पुलिस नक्सली मुठभेड़ के दौरान एक सौ से अधिक राउंड गोलियां चलने की खबर है। इस गोलीबारी में एक नक्सली मारा भी गया है। मारे गए नक्सली की पहचान बाला गांझू के रूप में हुई है। नक्सली मूवमेंट को लेकर गुमला एसपी ने दिए निर्देश। गुमला जिले में बढ़ते नक्सली गतिविधि को देखते हुए एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने सभी एसडीपीओ व इंस्पेक्टर को अपने अपने अधीनस्थ पुलिस पिकेट में कैंप करने का निर्देश दिया है। साथ ही नक्सलियों की संपत्ति जब्त करने और सीसीए के प्रस्ताव की समीक्षा कर भेजने का भी निर्देश दिया है। एसपी डॉक्टर वकारिब ने जिले के 18 थाना के थानेदार, एसडीपीओ, डीएसपी सहित अन्य पुलिस अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की है। अपनी ही सरकार से बागी हुए झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रोम। Jharkhand में शराब अब एक बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है। इस पर झामुमो के भीतर ही राजनीतिक बवाल शुरू हो गया है। मुख्यमंत्री hemant Soren एक तरफ शराब बेचकर राजस्व कमाने के लिए छत्तीसगढ़ से नया फार्मूला लाकर लागू करने जा रहे हैं, वहीं उनकी पार्टी के विधायक लेविन हेम्ब्रोम hemant Soren की इस कवायद की खुलकर आलोचना कर रहे हैं। वह Jharkhand में भी बिहार की तरह शराबबंदी लागू करने की मांग कर रहे हैं। उन्होंने अपनी ही पार्टी की सरकार के खिलाफ बगावत का झंडा बुलंद कर दिया है। मुख्यमंत्री hemant Soren पर दबाव बनाने के लिए उन्होंने झामुमो के सभी विधायकों को पत्र लिखा है। अपने पत्र में शराबबंदी पर समर्थन देने की मांग की है।
Jharkhand में कोरोना के 135 नए केस मिले हैं, जबकि दो सौ निन्यानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह सौ सत्रह है। भारत में उनतीस हज़ार उनसठ नए केस मिले, जबकि पैंसठ हज़ार नौ सौ चौवालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अफसरों को हड़काया। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों को अपनी कार्यशैली एक माह के भीतर सुधारने की नसीहत दी है। उन्होंने बुधवार को Ranchi के रातू स्थित जेसीईआरटी में आयोजित राज्य स्तरीय समीक्षा में शिक्षा योजनाओं की अब तक की प्रगति पर नाराजगी प्रकट करते हुए अविलंब इसमें सुधार करने को कहा। अफसरों द्वारा रिपोर्ट दिखाए जाने पर उन्होंने कहा कि पदाधिकारी कागजी रिपोर्ट नहीं, धरातल पर काम कर दिखाएं। उन्होंने कहा कि एक माह के भीतर स्थिति में सुधार नहीं करने वाले पदाधिकारियों के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। शिक्षा मंत्री ने अफसरों से पूछा, क्यों खर्च नहीं हुई 450 करोड़ रुपए। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने जिलों से लौटाई गई लगभग 450 करोड़ रुपए की राशि पर नाराजगी प्रकट करते हुए कहा है कि यह राशि अफसरों की लापरवाही के कारण ही खर्च नहीं हो पाई। प्रत्येक जिले ने राज्य में शिक्षा प्रणाली की बेहतरी के लिए धन का उपयोग करने की बजाय इतनी बड़ी राशि लौटा दी। उन्होंने जब अधिकारियों से इस पर जवाब मांगा तो कोई जवाब नहीं दे सका। वित्तीय वर्ष 2021-22 के दौरान कुल खर्च के बारे में पूछे जाने पर भी तमाम अफसर चुप रहे। हालांकि लोहरदगा और बोकारो के अधिकारियों ने बताया कि पिछले साल की धनराशि ब्याज सहित थी, जिससे लौटाई गई कुल राशि बढ़ गई है। सिमडेगा में खराब खाना को लेकर नवोदय विद्यालय के बच्चों ने खोला मोर्चा। Jharkhand के सिमडेगा प्रखंड स्थित जवाहर नवोदय विद्यालय के छात्रों ने खराब भोजन एवं स्कूल की अन्य समस्याओं को लेकर स्कूल प्रबंधन के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया है। जानकारी के अनुसार बुधवार की सुबह स्कूल के सभी छात्र अपने आप को स्कूल के एक हॉल में बंद कर स्कूल प्रबंधन पर खराब भोजन एवं अन्य गड़बड़ी की शिकायत कर रहे हैं। सूत्रों के अनुसार इधर स्कूल के छात्रों ने डीसी सुशांत गौरव को भी ईमेल के माध्यम से स्कूल की शिकायत की। हालांकि इस संबंध में स्कूल प्रबंधन के द्वारा कुछ भी जानकारी नहीं दी जा रही। Jharkhand में अब हाइड्रोजेल से सिंचाई व्यवस्था होगी दुरुस्त। Jharkhand की राजधानी Ranchi जिले में जितनी खेती होती है उनमें से 50 प्रतिशत खेती ऐसी क्षेत्र में की जाती है जहां सिंचाई का नितांत अभाव रहता है। सिंचाई का साधन नहीं रहने के कारण खेती मुख्य रूप से बारिश पर निर्भर रहती है। बारिश पर खेती की निर्भरता को कम करने के लिए भारतीय प्राकृतिक राद एवं गोंद संस्थान Ranchi के वैज्ञानिकों ने हाइड्रोजेल विकसित किया है। हाइड्रोजेल की मदद से बारिश के पानी को स्टोर कर रखा जा सकता है। इसका इस्तेमाल उस वक्त किया जा सकता है जब फसलों को सुखाड़ के मौसम में पानी की जरूरत पड़ेगी।
Jharkhand सरकार किसानों के खाते में धान के दूसरे लॉट की राशि डालना भूली। Jharkhand सरकार किसानों के धान खरीदने के बाद दूसरी लॉट की राशि किसानों को देना ही भूल गई है। दरअसल धान अधिप्राप्ति केंद्र पर किसानों से धान खरीदारी के बाद पहले लॉट में पचास प्रतिशत राशि किसानों के खाते में डाल दी गई, मगर दूसरे लॉट की राशि किसानों के खाते में नहीं डाली गई। दूसरे लॉट की राशि राइस मिलरों द्वारा गोदाम से धान उठाव के बाद किसानों के खाते में राशि डाली जाती है, जो अब तक नहीं डाली गई है। पाँच जनवरी से राइस मिलर धान का उठाव कर रहे हैं। एक माह से अधिक का वक्त बीत जाने के बावजूद दूसरे लॉट की राशि किसानों को नहीं मिल सकी है। Jharkhand रग्बी को इंडिया रग्बी में मिली अस्थायी सदस्यता। भुवनेश्वर में आयोजित दो दिवसीय रग्बी इंडिया के उत्कृष्ट संगोष्ठी में देश के विभिन्न राज्यों के 50 प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया है। Jharkhand रग्बी फुटबॉल एसोसिएशन के महासचिव हेजाज असदक ने Jharkhand का प्रतिनिधित्व किया। इस संगोष्ठी की अध्यक्षता रग्बी इंडिया के अध्यक्ष एवं फिल्म अभिनेता राहुल बोस ने की। संगोष्ठी में Jharkhand में रग्बी के विकास एवं विस्तार तथा Jharkhand के रग्बी खिलाड़ियों के द्वारा नेशनल रग्बी चैंपियनशिप में किए गए प्रदर्शन की सराहना की गई है। ओबीसी मोर्चा ने काला बिल्ला लगाकर जताया विरोध। पंचायत चुनाव में ओबीसी का आरक्षण लागू करने की मांग को लेकर राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा ने चरणबद्ध आंदोलन करने का निर्णय लिया है। इस क्रम में बुधवार को सदस्यों ने काला बिल्ला लगाकर विरोध दर्ज किया। मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार गुप्ता ने कहा कि Jharkhand सरकार शीघ्र न्यायालय में इंटीरियर रिपोर्ट पेश करे और ओबीसी का आरक्षण सुरक्षित करे। यदि बिना आरक्षण के पंचायत चुनाव कराने का प्रयास किया जाएगा तो उसका विरोध राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा करेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.